वाय convenience, अपने आपका मेरे चनल में Shape of new fitness, अगर आपने मेरे चनल में सब्सक्राइब में किया प्लीज जौप खूरो, आप लोग मेरे ऑड है कर दो, आप लोग शेयर नी कर रहिए तरीग है 鬼 तो जानते हैं क्या होता है सोया चंट्स के बारे में तो जानते हैं क्या होता है जानते हैं क्या होता है दो एक आपना होता है उसके और को एक्स्टाइक करके निकाल के जो पचा वह पार्ट होता है वह होता है जी फ्रेंडी चलिए बास करते हैं कि जैसा मैंने कहा तो अपने लास्ट वीडियो में कि इसके कुछ साइड एफेक्स भी थांत तो टुक्या होते हैं मिव्राइप क्यों यह आप उमारे इंडीयन कमलीजे में इत्मा फीमस हुता है इसके साइड इफेक्स क्या होता है जैसा ही आप जानते हैं कि यह फूल औफ ऐस्सेन एस्स Consider क्यों दिए एस न होता है एक female hormone, जी फ्रेंड, female hormone जो की male quality बहुत ही कम produce करती है, तो ये male females में पाया जाता है, अगर हम अपनी soya की quantity, overall daily quantity बढ़ा देंगे, daily quantity बढ़ा देंगे, तो हमारे hormonal disbalance होने के chances होते हैं, जी हाँ, मेरी video जितने भी male देख रहे हैं, डड़के देख रहे हैं, ये मैं उनके लिए बता रहा हूँ, कि अगर आपने अपना soya intake की जादा ही बढ़ा दिया, आपके hormonal disbalance हो सकता है, जी friends, तो क्या इसका सही तरीका होता है, हमें किस तरह से इसको यूज़ करना चाहिए, कितनी quantity में हम इसको ले सकते हैं, कि हमारी body में तब कुछी side effect ना हो, देखे friends, अगर आप सुबह से शाम तक अपनी टाइट में केबल soya soya soya, आप soya milk ले रहे हैं, आप soya chunks ले रहे हैं, आप अपने dinner में soya ले रहे हैं, आप tofu ले रहे हैं, soya beanka paneer ले रहे हैं, तो आपकी जो overall intake होगी, तो overall बढ़ जाएगी, तो आपको अबसी बात है problem होगी, क्योंकि आपका estrogen बढ़ जाएगा, जी friends, हमें अपनी जो soya protein होती है, उसकी intake balance करनी चीए, अगर आपको protein की लग रहे हैं, तो आप बहुत सारे और भी protein products होते हैं, आप उससे ले सकते हैं, आप वे यूज़ कर सकते हैं, आप milk यूज़ कर सकते हैं, आप पनीर, जो आपका milk products होता है, पनीर आप वो यूज़ क करते हैं, कि जो soya protein होता है, वो बहुत जाला बेटर है, चिकन प्रोटीन के मुकामले, हला कि मैं vegetarian हूँ, लेकिन मैं आपको बी बताना चाहूँगा, कि चिकन प्रोटीन is much better than soya protein, क्यों आप जैसे कि इस चार्ट में देखते हैं, इस चार्ट में 100 जो ग्रम आपका soya होता ह उसमें होता है, अप्रोटीन के साथ करते हैं, तो बोईल चिकन में ओविस्टी बात है, इससे protein हिससे कम होता है, पर उसमें carbs भी हिससे कम है, तो इसका मत्तब यह होता है, कि जो बोईल चिकन की protein क्वालिटी है, वो बहुत जादा बेटर है, जो वो आपको protein प्रोटीन क्व करेगा, वो आपकी पॉडी में आपको लीन गेनिंग करें, सोया प्रोटीन नहीं, सोया प्रोटीन is a bad protein, आप अगर इसकी इंटेक बढ़ाएंगे तो यह आपको बल्क, आपको गंदी गेनिंग करेगी, आपको घोटा कर देगी, जी फ्रेंड्स, तो चिकन प्रोटीन is much better than अगर आपको बल्क, अगर सोया प्रोटीन नहीं, तो आप एक दिन में एफ्रोटीन से खास भुश्मनी नहीं है, जो मैं इसकी इतनी पुराइए कर रहा हूँ, बस जो नॉलेज मुझे अभी तक अपने एक्स्पेशियन से मिली है, वो मैं आपको बता रहा हूँ, कि अगर अगर आपको सोया प्रोटीन लेना है, तो आप एक दिन में एफ्रोफ्स 25 से 30 ग्राम कर ले सकते हैं, आप सेफ हैं, आप टोटली सेफ हैं, आपको कभी दी प्रॉब्लम नहीं प्रोटीन, लेकिन अगर आपने 30 ग्राम के ऊपर, अगर सबोस करिए आपका बोड़ी वेट 70 80 kg के आज पास है, तो आप 25 से 30 ग्राम सोया प्रोटीन थोड़ा थोड़ा करके आप ले सकते हैं, लेकिन अगर आप इससे ज़्यादा प्रोटीन लेने की कोशिश करी तो आपको प्रॉब्लम ओंगी, जी फ्रेंग्स, अगर आप इसका कंपेर बाकी दूसरे प्रोटीन से क एक्रब्लम खेंज रहे हैं, इसा चाहीं करेंगे, सब्कूर्थ तरह इसका कंपेर आप ऐक्से कर रहे हैं, एक में इससे प्रोटीन कम होता है, लेकिन सेम च्केडल की तरह एक्प्रोटीन जो बहुत अच्छा माना किया है, बहुत ही लीड प्रोटीन होता है, in compare with soya तो सोया प्रोटीन से मेरी कोई खास दुश्मनिक नहीं जैसे मैंने भी बोला, बस मैं आपको सच्चाईयां बता रहा हूं, अगर आप इसका कंपेर वे से करेंगे, बहुत सारे अकल-मंद इस दुनिया में आये हैं, भगवान ने पता नहीं क्यों उनको बेजा हैं, वो सोया प्रोटीन था, कंपेर वे से करते हैं, वे प्रोटीन से करते हैं, भाई, नेट चलाते हो तो लोग, गूगल करके देख लो, अपना आइना सामने आ जाएगा, ठीक है, तो फ्रेंड्स, ये मजाग था, बर ये सच है, कि वे का कोई भी मुकाबला नहीं है, सोया, कोया, कोया कर सकता, सोया प्रोटीन आप टेस्ट के लिए सकते हैं, जैसा मैंने बताया, अगर मूड ऑफ चेंज, आपका मन्नी कर रहा है, कुछ भी खाने का, आप सोया प्रोटीन टेस्ट कर सकते हैं, लेकिन आप कंपल्सरी मत तरिये कि आपको सोया ही खाना है, बहुत सारे लोग मैं इसलिए आप लोगे मले के लिए कह रहा हूँ, थोड़ा समझदार बनिये, बीस्मार्ट, जो चीज आपकी बोडी प्रडूस नहीं करती है, आप उसको तूसे चले जाओंगे, तो क्या होगा, तो फ्रेंड्स मस आज का ये छोड़ा सा टॉपिक मैंने कवर इसलिए किया कि मैं बहुत सारे लोगों को पता नहीं था कि सोयबीन के क्या साइड एक्ट होते हैं, तो आप को करता हूँ, आपको शायद सारे डाउट प्लियर हो गया, अगर आपको फ्रेंड्स कर सकते हैं, मेरे इंस्टागांट पर नीचे आपको लिंक मेल जाएगा, और मैं चाहता हू कि आप लोग मुझे वीडियो में कमेंट करके या मुझे इंबॉक्स करके बताएं कि मैं जो नेक्स वीडियो बनाओ, उसका टॉपिक क्या रखते हूँ, मिलते हैं अपनी अब ये वीडियो में, तब तक के लिए गोट्मिप्लाइब